दोस्तो इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कुलों तक भी फैल सकता है। बढ़ती उम्र के साथ कमर दर्द की समस्या बढ़ती जाती है। नतीजा काम करने में परिशानी। कुछ आदतों को बदल कर इस से काफी हद तक बचा जा सकता है। चलिए आज आपको बताते हैं कुछ घरेलों नुस्खों के बारे में जिनको अपना कर आप कमर दर्द से आराम पा सकते हैं। पहले बात करेंगे कमर दर्द क्यों होता है। कलिया डाल कर गर्म कर लें। ठंडा होने पर इस तेल से कमर की मालिश करें। ध्यान रहे लैसुन की कलिया काली नहीं होनी चाहिए। नमक मेले गरम पानी में एक तोलिया डाल कर निचोड़ लें। इसके बाद पेट के बल लेट जाएं। दर्द के स्थान पर तोलिया से भाप लें। कमर दर्द से राहत पहुचाने का ये अचू को पाय है। कड़ाई में दो तीन चमच नमक डाल कर इसे अच्छे से सेंक लें। इस नमक को थोड़े मोटे सूती कपड़े में बाद कर पूटली बलाने। कमर पर इस पूटली से सेंक करने से भी दर्द में आराम मिलता है। अजवाईन को तवे पर थोड़ी धीमी आज पर सेंक लें। ठंडा होने पर धीरे धीरे चबाते हों निगल जाएं। इसके नियमत सेवन से कमर दर्द में लाब मिलता है। अधिक देर तक एक ही पोजिशन में बैठ कर काम ना करें। हर 40 मिनट में अपने कुरसे से उठकर थोड़ी देर टहल लें। केल्शियम की कम मात्रा से भी हड़ीया कमजूर हो जाती हैं। इसलिए केल्शियम युक्त चीजों का सेवन करें। कमर दर्द के लिए वैयाम भी करना चाहिए। सेर करना, तैरना या साइकल चलाना सुरक्षित वैयाम है। तैरा की जहां वजन तो कम करती ही है, वहीं ये कमर के लिए भी लाबकारी है। साइकल चलाते समय कमर सीधी रखनी चाहिए और वैयाम करने से मासपीशियों को ताकत मिलेगी और वजन भी नहीं बढ़ेगा। कमर दर्द में भारी वजन उठाते समय या जमीन से किसी भी चीज को उठाते समय कमर के बल ना जुकें बलकि पहले घुटने मोड कर नीचे जुकें और जब हात नीचे वस्तु तक पहुँच जाए तो उसे उठाकर घुटनों को सीधा करते वे खड़े हो जाए। आफिस में काम करते समय कभी भी पीट के सहारे ना बैठें। अपनी पीट को कुरसी पर इस तरह टिकाएं कि ये हमेशा सीधी रहे। गर्दन को सीधा रखने के लिए कुरसी में पीछे की और मोटा तोलिया मोड कर लगा जा सकता है। योग भी कमर दर्द में लाब पहुँचाता है। भजंगासन, शलबासन, हलासन, उत्तान पादासन, श्वसन आदी कुछ ऐसे योगासन हैं जो कि कमर दर्द में काफी लाब पहुँचाते हैं। कमरदर्द के योगासनों को योग गुरू की देखरेक में ही करना चाहिए तो दोस्तो कमरदर्द के कारण आपको बताए और इसके इलाज के लिए आपको क्या करना है वो भी हमने इस वीडियो में आपको बताया उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और अगर आप ये चाहते हैं कि दूसरे लोग जो इस परेशानी से पीडित हैं वो भी इन नुस्कों के बारे में जाने तो इस वीडियो को उन तक जरूर पहुंचाएं इसके साथ साथ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि इस प्रकार के और भी स्वास्तेवर तक वीडियो हम आप तक लेकर आते रहें धन्यवाद